नमस्कार साथियों, AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख भी रहे होंगे कि upsssc Lekhpal Bharti update 29 अप्रैल एक और एसएलपी कनेक्ट, नया बवाल, अचयनित भर्ती को फंसाना चाहते हैं। डायरी नंबर इक्यावन आठ सौ सतहत्तर ऑब्लिक दो हज़ार तेईस के साथ ग्यारह दो सौ तेईस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस, वहीं प्लस में हो गई एक और तेरह पाँच सौ तिरसठ आप दो हज़ार चौबीस। राजस्व परिषद सचिव का बयान प्लस लेटर। तो क्या है अपडेट, चलिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखेंगे और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना न भूलें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर करना न भूलें। चलिए अपडेट देखते हैं। देखिए, जैसा कि आप सभी को पता भी होगा कि कल की डेट में मीन्स 10 तारीख को एक और एसएलपी की सुनवाई थी। मैंने वीडियो डाला भी था, डायरी नंबर तेरह पाँच सौ तिरसठ आप दो हज़ार चौबीस। यह एसएलपी जो है एन एच टू प्रश्न को लेकर है। तो क्या अब क्या समझा जाए, चलिए पहले तो ये देखिए, Shridhar Yadav versus the state of Uttar Pradesh, ये आपकी मेन केस यही है, क्योंकि ये यही स्टे को लेकर आई, इसी को देखना है कि इस स्टे को खारिज कराया जाए, जिसकी सुनवाई आप देख भी रहे होंगे 29 अप्रैल 2024 है। अभी मामला सब पेंडिंग में है, लेकिन मौके पर मीन्स इसी बेंच में, यह बेंच जो है हिमा कोहली एंड अहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच है और इस बेंच में इक्यावन आठ सौ सतहत्तर के साथ साथ मौके पर ग्यारह दो सौ तेईस आप दो हजार चौबीस, वहीं एक केस दूसरी जो है डायरी नंबर तेरह पाँच सौ तिरसठ भी कल की डेट में सुनवाई थी।
और जैसा कि 5 अप्रैल को सोलर पंप वाले प्रश्न को लेकर था, ठीक उसी प्रकार इस मैंने एन एच टू वाले प्रश्न को लेकर भी उसी बेंच से डायरेक्ट इस बेंच में ट्रांसफर कर दिए गए। उस दिन भी 16 नंबर में थी, कल भी 16 नंबर में ही थी। और जैसा कि आप देख भी रहे हैं, और वहां से इसे ट्रांसफर कर दिया गया कोर्ट नंबर 11 में, हेमा कोहली वाली बेंच में। और इसके मेन पिटिशनर हैं अनुपम शुक्ला। अनुपम शुक्ला कह दीजिए तो एन एच टू वाले प्रश्न को लेकर हैं, एसएलपी दायर किया है इन्होंने, अनुपम शुक्ला। तो वही जो है शशांक ने जो है सोलर पंप वाले प्रश्न को लेकर एसएलपी दायर किया। क्या वास्तव में जितने अचयनित हैं इन चयनित भाई बहनों के कार्य में जो है रोड़ा बने हुए हैं? बात यही समझ में आती है कि आज के समय में कोई किसी का भला नहीं चाहता। क्या पूरी उम्मीद कर सकते हैं कि 7,897 जितने लोग भी चयनित भाई बहन हैं उनके अलावा इसमें एक भी बढ़ सकते हैं? उम्मीद की जा सकती? कतई नहीं, बहुत मुश्किल है। हाँ, आज शासन की बात करें तो शासन पता नहीं क्यों इतना लूज पड़ा हुआ है, अन्यथा अब तक ये मामला फाइनल हो गया होता। 8 अप्रैल को ही ये मामला फाइनल हो जाता, लेकिन भाई सरकार की चाल कोई नहीं जान पाया। और जितनी भी सरकारें बनी हैं, ये कहने में गुरेज नहीं, सब केवल अपने वोट को देखते हैं। और चूंकि चुनाव प्रचार में गिनाना होता है कि मैंने इतनी भर्तियां किया, उतनी भर्तियां किया, इस वजह से फिलहाल यहाँ कोई पॉलिटिक्स करने की बात नहीं है। आप सभी नवचयनित भाई बहन हिम्मत न हारिए, ये छोटे मोटे कांटे हैं, समाप्त हो जाएंगे। जैसा कि कल की डेट में राजस्व परिषद के सचिव जी का भी बयान था, काफ़ी बच्चे जो है शांतिपूर्वक ढंग से इस बात को किया कि अर्जेंसी लगाकर जल्द से जल्द सुनवाई किया जाए। तो सचिव जो राजस्व परिषद के सचिव हैं उनका यही कहना है कि डेट आपकी 29 ही रहेगी, लेकिन 29 को आपका फाइनल होगा।
तो ये तो सचिव जी की वार्ता की बात है, जो राजस्व परिषद के सचिव हैं। यूपी ट्रिपल एस सी का आपने जाना ही, कुछ दिन कहे थे कि एस की बात किया था, उनके असिस्टेंट ने उस दिन मामला संभाला, जूनियर ने, और अंतोगत्वा डेट ले लिया, पास ओवर करा लिया। लेकिन आप सभी से अनुरोध है कि जिस प्रकार से आप ज्ञापन दे रहे थे, ज्ञापन देना मत बंद करिए। देखिए, कल की ही डेट में ये भी वायरल हुआ लेटर, जयवीर सिंह मंत्री पर्यटन एवं संस्कृत उत्तर प्रदेश, और इनको इन्होंने लेटर लिखा है कि मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, कृपया श्री दीपेश सिंह एवं अन्य के लिए जो है इसमें इस लेटर में यही किया गया, पैरवी की गई है कि जितने भी माने जो नवचयनित लेखपाल हैं उनको जो है जल्द से जल्द के मामले को निस्तारित किया जाए, अनुरोध किया गया है। और ये भी कहा गया है कि उक्त के दृष्टिगत सचिव उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ को प्रकरण में प्राथमिकता पर शीघ्रता शीघ्र अतिशीघ्र निर्णय हेतु प्रभावी पैरवी कार्रवाई किए जाने हेतु निर्देशित निर्देशित करने का कष्ट करें। ये मुख्य सचिव को जसबीर सिंह जो कि पर्यटन एवं संस्कृत मंत्री हैं, उनका लेटर है। मुख्य सचिव से ये कहा गया है लेटर के जरिए मंत्री जी के द्वारा कि आप जो है, जो भी उक्त मामला है, जितने नवचयनित लेखपाल भाई बहनों का जो स्टे ऑर्डर है उसे हटाने के संदर्भ में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ को जो है इस प्रकरण में प्राथमिकता पर शीघ्र अतिशीघ्र निर्णय हेतु प्रभावी पैरवी और कार्रवाई किए जाने हेतु निर्देशित करने का कष्ट। वास्तव में अगर यही मामला जो मुख्य सचिव की तरफ है, मुख्य सचिव जी अगर वास्तव में माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो है यही मामला निर्देशित हो जाए तो अर्जेंसी में बिल्कुल समय नहीं लगेगा।
अर्जेंसी लग सकती है और जल्द से जल्द सुनवाई होकर फाइनल हो सकती है। इसीलिए आप जो है अपना ज्ञापन वाला अभियान कभी मत बंद करिएगा जब तक कि आपकी सुनवाई नहीं हो जाती। यहां देख रहे हो कि 10 अप्रैल 2024 का ये लेटर है, प्रतिलिपि जो है श्री दीपेश सिंह, ठीक है, प्रेषित किया गया है। तो इस लेटर से यही स्पष्ट होता है कि कम से कम आपके मिलने का असर तो पड़ रहा है। इस असर को मत गंवाइए। आप ज्ञाप, चूंकि आपके पास रास्ता कौन सा, और ये छोटी मोटी जो अड़चने हैं, देख रहे हैं कि एक अड़चन जो है सामने आपके और आके खड़ी हुई एसएलपी के रूप में अनुपम शुक्ला द्वारा एन एच टू प्रश्न को लेकर, जबकि मामला जो है बिल्कुल ही निस्तारित हो जाएगा, डिस्पोज होना है, लेकिन बाधाएं तो हैं। आखिर में क्या बात है, इसको और खींचना चाहते हैं। और इतना मान लीजिए कि अगर आप जरा सा भी चूक गए, चूंकि 29 अप्रैल को चूके, तो मात्र 20 दिन का मौका आपके पास बचेगा, और उसमें अगर डेट पाते हैं तो पाते हैं, अन्यथा पहुंच जाएंगे आप जुलाई में, जुलाई लास्ट। इस वजह से एड़ी चोटी का जोर लगा दीजिए। और मैंने एक अपनी तरफ से मशवरा भी दिया था कि माननीय मुख्यमंत्री के जनता दरबार में आपका मिलना अति आवश्यक है। वहीं बात अगर करें, देख रहे हैं कि मुख्य सेविका भर्ती में यूपी ट्रिपल एस सी में जो भी भर्तियां आती हैं उनकी क्या दशा होती है। मुख्य सेविका भर्ती की तो फाइनल आंसर की भी नहीं निकल पाई थी, स्टे आ चुका था, हालांकि फाइनल आंसर की आई किसी प्रकार से, उसके बाद भी स्टे आर्डर आज तक बरकरार है। आखिर में जब फ्रेश परीक्षा हो रही है तो संविदा कर्मी उसमें कहां से घुस गया भाई? क्या उनके पद को जोड़कर, क्या वो अस्थाई है? उनका निर्णय क्यों नहीं हो पाता? शासन को एक मिनट में करना चाहिए। और यूपी ट्रिपल एस सी अच्छे ढंग से पैरवी कर दे तो इनका भी मामला हल हो जाए, लेकिन सारा मुद्दा चुनाव होता है। जैसा कि आपने यूपी पुलिस भर्ती में देखा कि बड़ी भर्ती दिखाल को दिखा दी गई, लालीपाप सबके हाथ में है, लेखपाल भर्ती का रिजल्ट निकाल दिया गया कहने के लिए।
क्रियान्वित धरातल पर क्या आता है वो देखने की बात होगी, इसलिए ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन जितने भी नवचयनित लेखपाल भाई बहन हैं, ये मुख्य सेविका की जो भी बहनें हैं, अपने कार्य से हटे नहीं, माननीय मुख्यमंत्री जी का पीछा मत छोड़ें, जिससे सफलता आप सभी को मिल सके। तो ये थी छोटी सी अपडेट। नेक्स्ट कोई अपडेट मिलती है तो पुनः आपके साथ साझा करेंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। Okay, thank you.